हेलो एवरीवन, आज हम अपने पाठ्य पुस्तक रिमझिम से क्लास सेकंड का पाठ चौदह पढ़ेंगे, नटखट चूहा। ये एक चूहे की कहानी है तो चलो पहले हम कहानी पढ़ते हैं। एक था चूहा, बहुत ही नटखट और बड़ा ही चालाक। कुछ ना कुछ शरारत करने का उसका हमेशा मन करता रहता था। एक दिन उसने अपने दिल में सोचा, आज मैं शहर जाऊंगा। बारिश के कारण बिल से बाहर निकले बहुत दिन बीत गए हैं। घर में बैठे बैठे दिल घबरा गया है। नटखट चूहा झटपट तैयार होकर शहर की ओर निकल पड़ा। वह मस्ती में झूमता हुआ चला जा रहा था कि रास्ते में उसे एक बड़ी सी कपड़े की दुकान दिखाई दी। दुकानदार अपनी दुकान खोलकर अंदर जा ही रहा था कि नटखट चूहा भी चुपचाप उसके पीछे अंदर चला गया। जैसे ही दुकानदार अपनी जगह पर बैठा, उसकी नज़र चूहे पर पड़ी। दुकानदार ने कहा, अरे तू मेरी दुकान में क्या कर रहा है? चल भाग यहाँ से। एक था चूहा, वो बहुत ही नटखट था और बहुत ही चालाक। उसको कुछ ना कुछ शरारत करने का हमेशा मन करता रहता था। एक दिन उसने सोचा कि आज मैं शहर जाऊंगा। बहुत टाइम से, बहुत समय से वो अपने बिल से बाहर नहीं निकला था। बिल में बैठे बैठे दिल भी उसका घबरा रहा था। नटखट चूहा जो था वो एकदम से तैयार होकर शहर की ओर निकल पड़ा। वह मस्ती में झूमता हुआ, गाता हुआ सड़क पर चल रहा था। तभी उसे एक बड़ी सी कपड़े की दुकान दिखाई दी। दुकानदार ने जैसे ही अपनी दुकान खोली और वो अंदर घुसा तो उसके पीछे पीछे वो चूहा भी दुकान के अंदर घुस गया। तो जैसे ही दुकानदार ने चूहे को देखा और दुकानदार ने कहा, अरे तू मेरी दुकान में क्या कर रहा है? तो चूहे ने कहा, मैं अपनी टोपी के लिए कुछ कपड़ा खरीदने आया हूँ। दुकानदार हंसा, हा हा, हट यहाँ से, मैं चूहों को कुछ नहीं बेचता। तो जैसे ही दुकानदार ने चूहे को देखा, चूहे को कहा कि तू यहाँ क्या कर रहा है? तो चूहे ने बड़े ही प्यार से दुकानदार को जवाब दिया कि मैं अपनी टोपी के लिए कुछ कपड़ा खरीदने आया हूँ। दुकानदार उसकी बातों पर हंसा और चूहे को बोला, मैं चूहों को नहीं बेचता। चूहा गुस्से में बोला, तुम मुझे कपड़ा नहीं बेचोगे? दुकानदार बोला, भाग यहाँ से, बेकार मेरा समय बर्बाद ना कर। चूहा चिल्लाया, तुम मुझे कपड़ा देते हो या नहीं? दुकानदार बोला, नहीं, बिल्कुल नहीं।
इस बार नटखट चूहे ने गाना गाया, रातों रात मैं आऊँगा, अपनी सेना लाऊँगा, तेरे कपड़े कुतरूँगा। दुकानदार डरकर बोला, चूहे भैया ऐसा ना करना, मैं अभी तुम्हें रेशमी कपड़े का टुकड़ा देता हूँ। तो इसमें क्या होता है आगे, जैसे ही चूहा बोलता है दुकानदार को कि मैं अपनी टोपी के लिए कपड़ा खरीदने आया हूँ, तो जो दुकानदार होता है वो चूहे की बातों पे हंसता है और कहता है, मैं चूहों को कपड़े नहीं बेचता। चूहे ने फिर गुस्से में बोला दुकानदार को कि तुम मुझे कपड़े बेचोगे या नहीं? दुकानदार ने बोला चूहे को, चल यहाँ से भाग, मेरा समय बर्बाद मत कर। चूहा चिल्लाया, तुम मुझे कपड़ा देते हो या नहीं? फिर से दुकानदार ने वही शब्द बोले, नहीं, बिल्कुल नहीं। इस बार जो था चूहा, उसको आया बहुत ही गुस्सा और उसने गुस्से में एक गाना गाया, रातों रात मैं आऊँगा, अपनी सेना लाऊँगा, तेरे कपड़े कुतरूँगा। तो जैसे ही दुकानदार ने चूहे का ये गाना सुना, दुकानदार डरकर बोला, चूहे भैया ऐसा ना करना, मैं अभी तुम्हें रेशमी कपड़े का टुकड़ा देता हूँ। और उसने चूहे को रेशमी कपड़े का टुकड़ा दे दिया। कपड़ा लेकर चूहा उछलता कूदता दुकान से बाहर निकल गया। फिर वह एक दर्जी की दुकान में जा पहुँचा। चूहे ने कहा, दर्जी जी मुझे तुमसे कुछ काम है। काम? क्या काम? दर्जी ने गुस्से से पूछा। तो जैसे ही दुकानदार ने चूहे को रेशमी कपड़ा दिया तो चूहा वो रेशमी कपड़ा लेकर सीधे कहाँ पहुँचा? दर्जी के पास, टेलर के पास। और टेलर को कहता है कि टेलर जी मुझे आपसे कुछ काम है। तो दर्जी कहता है, काम? कैसा काम? चूहे ने दर्जी को रेशम, रेशमी कपड़ा दिया और कहा, कृपया इस कपड़े की एक अच्छी टोपी सिल दो। चूहे ने दर्जी को बड़े ही प्यार से कहा कि इस कपड़े की एक अच्छी सी सुंदर सी टोपी सिल दो। जो दर्जी था वो हंसा, चल हट यहाँ से, मेरा समय खराब ना कर, मेरे पास तेरे काम करने का समय नहीं है, दर्जी ने कहा। तो जैसे ही दर्जी ने चूहे की बात सुनी, दर्जी को गुस्सा आया और चूहे को फटकारते हुए कहा, चल हट यहाँ से, मेरा समय खराब मत कर, मेरे पास तेरे काम करने का समय नहीं है। अब चूहे को गुस्सा आ गया। ये बात सुनकर चूहे को फिर से गुस्सा आ गया। वह जोर से चिल्लाया, तुम मेरी टोपी सिलोगे या नहीं? दर्जी ने कहा, नहीं नहीं नहीं।
चूहा बोला तो ठीक है। चूहा गाना गाने लगा, रातों रात मैं आऊँगा, अपनी सेना लाऊँगा, तेरे कपड़े कुतरूँगा। दर्जी ने कहा, चूहे भैया, ऐसा ना करना, मैं अभी तुम्हारी टोपी बनाता हूँ। तो जैसे ही दर्जी ने चूहे का गाना सुना कि रातों रात मैं आऊँगा, अपनी सेना लाऊँगा, तेरे कपड़े कुतरूँगा, तो दर्जी डर गया कि कहीं सच में चूहा अपनी सेना लेकर आ गया और मेरे सारे कपड़े उसने कुतर दिए तो क्या होगा। तो दर्जी ने कहा, अरे चूहे भैया, ऐसा ना करना, मैं अभी तुम्हारी टोपी सिल देता हूँ। और थोड़ी ही देर में दर्जी ने चूहे के लिए एक सुंदर सी रेशमी टोपी तैयार कर दी। नटखट चूहे ने उसे पहना और फिर अपना चेहरा आईने में देखा। तो जैसे ही चूहे की टोपी सिल दी तो चूहे ने उस टोपी को अपने सिर पर पहना और अपने आप को शीशे में देखने लगा। यह टोपी तो एकदम सादी है, मैं इस पर चमकीले सितारे लगवाऊंगा, चूहे ने सोचा। जैसे ही चूहे ने अपने सर पर टोपी देखी और उसको कुछ अच्छा नहीं लगा, उसने टोपी देखकर सोचा, ये टोपी तो बहुत ही सादी है, मैं ऐसे करूँगा, इस पे कुछ चमकीले सितारे लगवाऊंगा। वह चूहा कूदता फांदता दुकान से बाहर निकल गया। वह सड़क पर शान से चल रहा था कि उसकी नज़र एक छोटी सी दुकान पर पड़ी, जहाँ सुनहरे और रूपहले सितारे बिक रहे थे। अंदर जाकर वह धीरे इधर उधर उछलने कूदने लगा। तो जैसे ही चूहा उस दुकान से निकला तो थोड़ी दूर चलकर उसे दूसरी दुकान दिखाई दी, जहाँ पर रंग बिरंगे सुनहरे और रूपहले सितारे बिक रहे थे। अंदर जाकर वो चूहा इधर उधर उछलने कूदने लगा। दुकानदार ने कहा, अरे चल यहाँ से, तू यहाँ कहाँ क्या करने आया है? तो जैसे ही उस दुकान के दुकानदार ने देखा, उसने चूहे को बोला, अरे चल यहाँ से, क्या करने आया तू यहाँ पर? चूहे ने कहा, मैं अपनी टोपी के लिए सुनहरे और रूपहले सितारे खरीदने आया हूँ। दुकानदार ने कहा, भाग यहाँ से, मुझे बेवकूफ़ बनाने की कोशिश ना कर। एक चूहे को सितारे, सितारों से क्या मतलब? तुम मुझे सितारे बेचोगे या नहीं? जैसे ही दुकानदार ने चूहे को देखा और चूहे को यहाँ से अपनी दुकान से भगाने लगा, तो चूहे ने कहा, मैं अपनी टोपी के लिए सितारे खरीदने के लिए आया हूँ। दुकानदार ने चूहे की बात सुनी और दुकानदार ने कहा, मुझे बेवकूफ़ बनाने की कोशिश ना कर, क्या चूहे को सितारों से क्या मतलब है?
तुम मुझे सितारे बेचोगे या नहीं? चूहे ने कहा। दुकानदार कहता है, नहीं नहीं नहीं, मैं तुम्हें सितारे नहीं बेचूँगा। फिर चूहे ने उत्तर दिया, क्या उत्तर दिया? रातों रात मैं आऊँगा, अपनी सेना लाऊँगा, सारे सितारे बिखेरूँगा। तो जैसे ही दुकानदार ने चूहे का गाना सुना, दुकानदार ने कहा, चूहे भैया, ऐसा ना करना, मैं तुम्हारी टोपी के लिए रंग बिरंगे सितारे दे दूँगा और यही नहीं, उन्हें तुम्हारी टोपी में टांग भी दूँगा। अच्छा तो ज़रा जल्दी करो, चूहे ने बड़े ही प्यार से कहा दुकानदार को कि अच्छा तो ज़रा जल्दी करो। टोपी बनकर तैयार हो गई। चूहा टोपी पहनकर आईने के सामने खड़ा हुआ तो उसे खुशी से उसका मन नाच उठा। वह सोचने लगा, मैं भी किसी राजा से कम नहीं हूँ, मैं अपनी सुंदर टोपी किसे दिखाऊं? तो जैसे ही चूहे ने उस टोपी को पहनी तो चूहे को क्या कैसा लगा? चूहे ने सोचा कि भाई मैं भी कोई कम नहीं दिख रहा हूँ, मैं तो बहुत सुंदर दिख रहा हूँ और बिल्कुल किसी राजा से तो कम लग ही नहीं रहा हूँ। फिर चूहे ने सोचा, लेकिन मैं अपनी ये सुंदर टोपी किसे दिखाऊं? चलो अपनी चमकीली टोपी राजा को ही दिखाता हूँ। चूहे ने सोचा। एक घंटे के अंदर ही नटखट चूहा राजमहल में राजा के पास आ पहुँचा। तो जैसे ही चूहा राजा के पास आ पहुँचा, वह राजा के सामने जा खड़ा हुआ। राजा अचानक चूहे को देखकर बहुत हैरान हुए। उसने पूछा, अरे तुम यहाँ क्या कर रहे हो? राजा ने चूहे को देखा और हैरानी से पूछा कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो? चूहे ने कहा, महाराज, पहले यह बताइए कि मैं इस टोपी में कैसा लग रहा हूँ? राजा ने जवाब दिया, वाह, तुम तो एकदम राजकुमार लग रहे हो। तो जैसे ही चूहे ने राजा से पूछा कि आप पहले ये बताइए कि मैं इस टोपी को पहनकर कैसे लग रहा हूँ, तो राजा का उत्तर था कि वाह, तुम तो बिल्कुल एक राजकुमार की तरह लग रहे हो। चूहा झटपट बोला, अच्छा तो फिर उतरो गद्दी से, यहाँ मैं बैठूँगा। तो चूहे ने राजा को एकदम से क्या कहा कि ठीक है, तो चलो फिर आप यहाँ गद्दी से उतरो, जब मैं राजकुमार जैसा लग रहा हूँ तो गद्दी पे मैं बैठूँगा।
राजा को हँसी आ गई। उसने कहा, भाग यहाँ से, मेरा सिंहासन चूहों के लिए नहीं है, केवल एक राजा ही इस पर बैठ सकता है। राजा ने जैसे ही चूहे की बात सुनी, राजा को हँसी आ गई और राजा ने चूहे को बोला, चल भाग यहाँ से, ये जो सिंहासन है ये चूहों के लिए थोड़े ना है, ये तो केवल एक राजा का है और एक राजा ही बैठ सकता है। चूहे ने पूछा, तो क्या तुम मुझे अपनी गद्दी नहीं दोगे? राजा ने कहा, बिल्कुल नहीं, मैं तुम्हें अपना सिंहासन नहीं दूँगा। फिर चूहे ने दोबारा से कहा, तो तुम नहीं उतरोगे? राजा ने कहा, नहीं नहीं। राजा ने अपनी बात पर अड़ा रहा। राजा ने आदेश दिया, पकड़ लो इस चूहे को। सिपाही चूहे को पकड़ने दौड़े। तो जैसे ही राजा ने आदेश दिया कि इस चूहे को सब पकड़ लो, तो सारे सिपाही यहाँ पर चूहे को पकड़ने के लिए दौड़ पड़े। चूहा सरपट उनके बीच से निकल गया और सिपाही एक के ऊपर एक गिर पड़े। अब चूहे ने अपनी कमर पर हाथ रखकर कहा, रातों रात मैं आऊँगा, अपनी सेना लाऊँगा, तेरे कान कुतरूँगा। राजा ने सोचा, चूहों की फौज तो पूरे महल को तहस नहस कर देगी। वह डर से कांपने लगा। तो जैसे ही राजा ने चूहे की बात सुनी कि रातों रात मैं आऊँगा, अपनी सेना लाऊँगा, तेरे कान कुतरूँगा, तो राजा ने सोचा, चूहों की फौज तो पूरे महल को तहस नहस कर देगी। तो राजा डरकर कांपने लगा। चूहे ने फिर कहा, रातों रात मैं आऊँगा, अपनी सेना लाऊँगा, तेरे कान कुतरूँगा। राजा डर से कांपने लगे। तो जैसे ही राजा ने दूसरी बार चूहे की वही बात सुनी, राजा और ज़्यादा कांपने लगे। कांपती आवाज़ में उसने कहा, चूहे भैया, तुम बेकार में नाराज़ हो रहे हो। मैं अपनी गद्दी से अभी उतरता हूँ और तुम शौक से जितनी देर चाहो इस पर बैठ सकते हो। तो जैसे ही राजा ने चूहे की बात सुनी, राजा डरकर कांपने लगा और कांपते हुई आवाज़ में राजा ने चूहे से कहा, अरे चूहे भैया, तुम बेकार में नाराज़ हो रहे हो। मैं अपनी गद्दी से अभी उतरता हूँ और तुम्हें जितनी देर बैठना है तुम बैठ सकते हो। चूहा बहुत खुश हुआ। शान से वह सिंहासन पर बैठ गया और काफ़ी देर तक वहाँ आराम करता रहा।
रात जब काफ़ी बीत गई, वह गद्दी से कूदकर नीचे आया और खुशी खुशी अपने घर को चल दिया। उसने शान से अपनी चमकीली टोपी अपने सभी साथियों को दिखाई। सभी दोस्त उसकी कहानी सुनना चाहते थे। तो जैसे ही काफ़ी रात हो गई तो चूहा भी अपनी उस गद्दी से नीचे उतरकर अपने घर को जाने लगा। काफ़ी देर होने के बाद जब उसने शान से अपनी चमकीली टोपी अपने सभी साथियों को दिखाई तो उसके सभी दोस्त उसकी कहानी सुनना चाहते थे। जैसे कि यहाँ पर ये चूहा हमें दिखाई दे रहा है और ये चूहा अपने बाकी के साथियों को अपनी बातें बता रहा है। अब बाकी जो भी इसके साथी हैं वो बड़े ही ध्यान से चूहे की बातें सुन रहे हैं। अब हम आते हैं इसके प्रश्न उत्तर पर। प्रश्न एक है, दर्जी चूहे की किस बात से डर गया? हमारा उत्तर है, दर्जी चूहे की इस बात से डर गया कि वह रात में चूहों की अपनी सेना के साथ आएगा तथा उसके सारे कपड़े कुतर देगा। प्रश्न दो है, चूहा टोपी क्यों पहनना चाहता था? हमारा उत्तर है, चूहा टोपी इसलिए पहनना चाहता था ताकि वह सुंदर तथा राजकुमार की तरह दिखे। अगला प्रश्न है, चूहा टोपी पर सितारे क्यों लगवाना चाहता था? हमारा उत्तर है, चूहा अपनी टोपी पर सितारे इसलिए लगवाना चाहता था ताकि उसकी टोपी सुंदर दिखे। अगला प्रश्न है हमारा, दर्जी ने चूहे की टोपी सिलने से क्यों मना कर दिया था? हमारा उत्तर है, दर्जी ने चूहे की टोपी सिलने से इसलिए मन, मना कर दिया था क्योंकि उससे उसका समय खराब हो रहा था। अगला है, पहले क्या हुआ? अब इसमें हमें आगे पीछे दिया हुआ है। अब हमने बताना है कि सबसे पहले क्या हुआ था, उसके बाद क्या हुआ और फिर क्या हुआ। तो सबसे पहले क्या हुआ था?
सबसे पहले चूहा तैयार होकर शहर की तरफ़ निकला था। चूहा ये सबसे पहले हुआ था। चूहा तैयार होकर शहर की तरफ़ निकल पड़ा। उसके बाद ये दूसरा है, चूहे को रेशमी कपड़े की कतरन मिली। फिर उसके बाद दर्जी ने चूहे की टोपी सिली। फिर है चूहा दुकानदार के पास गया। यह है चूहा दुकानदार के पास सितारे लेने गया। फिर है चूहा राजा के दरबार गया। और फिर आखिरी में है चूहा सिंहासन पर बैठ गया। अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर, तुम्हारी समझ। प्रश्न पाँच, बारिश के मौसम में ऐसा क्या होता है जिससे चूहा अपने बिल में से निकल नहीं पाया होगा? हमारा उत्तर है, बारिश के मौसम में चारों तरफ़ पानी ही पानी और कीचड़ ही कीचड़ फैलने के कारण चूहा अपनी बिल में से नहीं निकल पाया होगा। अगला प्रश्न है, क्या तुम्हें भी चूहा नटखट लगा? क्यों? हमारा उत्तर है, हाँ, मुझे भी चूहा काफ़ी नटखट लगा, क्योंकि उसने अपनी शरारत तथा नटखटपन से अंततः अपने काम सभी से करवा लिए। उसने अपनी टोपी सिलवा ली, उस पर सितारे भी जड़वा लिए तथा राजा के सिंहासन पर बैठने में भी सफल रहा। अगला है प्रश्न सात, कपड़े वाले ने, दर्जी ने, सितारे वाले ने चूहे की बात ध्यान नहीं दिया। तुम्हें इसका क्या कारण लगता है? हमारा उत्तर है, किसी को भी एक चूहे का टोपी बनाना था, उस पर सितारे लगाने वाली बात गले नहीं उतर रही होगी। सब सोच रहे होंगे कि यह चूहे की मसखरी है, इसीलिए किसी ने चूहे की बात पर ध्यान नहीं दिया होगा।
अगला है, किसके पास जाओगे? चूहा अपने कामों के लिए बहुत से लोगों के पास गया। इन कामों के लिए तुम किसके पास जाओगे? कपड़ा खरीदने किसके पास जाएँगे? कपड़ा खरीदने हम कपड़े के विक्रेता के पास जाएँगे। कपड़े के विक्रेता के पास। फिर है लकड़ी की कुर्सी बनवाने। लकड़ी की कुर्सी बनवाने जाएँगे बढ़ई के पास। बढ़ई के पास। फिर है किताब पर जिल्द लगवाने, ये जाएँगे हम जिल्द साज के पास। फिर है बाल कटवाने, बाल कटवाने जाएँगे नाई के पास। फिर है मोहल्ले की रखवाली करवाने, वो जाएँगे चौकीदार के पास। चौकीदार के पास। फिर है मिट्टी के दिए खरीदने, मिट्टी के दिए खरीदने जाएँगे हम कुम्हार के पास। फिर है माँ की घड़ी ठीक करवाने, वो जाएँगे हम घड़ी साज के पास। अब अगला है हमारा एक अनेक, खाली जगह भरो। इस कमरे में दो डैश हैं, यहाँ पर एक खिड़की है तो हमने अनेक क्या लिखेंगे? खिड़की की जगह अनेक खिड़कियाँ। यहाँ हम लिखते हैं खिड़कियाँ। अगला है बुआ समीना के लिए ढेरों डैश लाई। हम क्या लिखेंगे यहाँ पर? कापियाँ लाई। कापियाँ लाई। फिर है डैश मैदान में फुटबॉल खेल रही है। यहाँ पे है लड़की, हम यहाँ पर क्या लिखेंगे? लड़कियाँ। लड़कियाँ। फिर है गोविंद तेजी से डैश चढ़ रहा था। यहाँ पर है सीढ़ी, हम यहाँ पर लिखेंगे सीढ़ियाँ। गोविंद तेजी से सीढ़ियाँ चढ़ रहा था। फिर है गंदी जगह पर डैश भिनभिनाती रहती है। यहाँ पर हम लिखेंगे मक्खियाँ। मक्खियाँ भिनभिनाती रहती है। अब हम आते हैं तुम्हारी बात। तुम बजाज होते तो चूहो, चूहे को कपड़ा देते या नहीं? क्यों? अगर हम बजाज होते तो हम चूहे को कपड़े नहीं देते, क्योंकि यहाँ पर हम लिखते हैं क्योंकि वह उसे कुतर देता कुतर देता। फिर है चूहा राजा बनकर देखना चाहता था। तुम्हारे विचार से राजा दिन भर क्या करते होंगे? हमारे विचार से राजा अपने राज्य और प्रजा के बारे में सोचते होंगे। अपनी प्रजा के बारे में सोचते होंगे। फिर है, तुम चूहा बनना पसंद करोगे या राजा? क्यों? भाई हम तो राजा बनना पसंद करेंगे ना, ताकि लोगों की समस्याओं को हल कर सके। राजा बनना पसंद करेंगे। क्योंकि क्योंकि हम लोगों की समस्याओं को हल कर सके। ठीक है। अगला है, कैसे हो काम। दर्जी अपने काम में कैंची, फीते, मशीन, धागे आदि का इस्तेमाल करता है। ये लोग किन चीज़ों की मदद से अपना काम करते हैं? अब सबसे पहले है बड़ई। बड़ई किन चीज़ों की मदद से अपना काम करेगा? एक है आरी और हथौड़ा। रसोईया रसोईया करेगा बर्तन और गैस चूल्हा। फिर है डॉक्टर डॉक्टर करेगा सुई और दवाइयाँ भी कर सकता है, थर्मामीटर भी कर सकता है। तो हम यहाँ पे लिखते हैं थर्मामीटर थर्मामीटर। फिर है कुम्हार कुम्हार करेगा मिट्टी मिट्टी और चाक पहिया। फिर है चित्रकार। चित्रकार करेगा ब्रश से। और रंग। फिर है किसान। किसान करेगा बीज और खाद। अब हम आते हैं अगले प्रश्न पर। दर्जी का र। दर्जी शब्द में र की आवाज़ है, जिसे ऊपर हम र लिखा जाता है। ऐसे ही कुछ और शब्द लिखो। तो हमारा पहला शब्द है मर्जी, सर्दी, कर्ज और धर्म। ये हमने चार शब्द लिखे, मर्जी, सर्दी, कर्ज और धर्म। ठीक है? तो हमारा पाठ यहीं पे ख़त्म होता है। पाठ का नाम था नटखट चूहा। Thank you.